प्रभू, राम, देव, भगवान, अल्ला, खुदा, ईश, आदी, नाम, एक ही शक्ति के हैं वो कैसा है, कहा है, कैसे मिलता है, किसने देखा है ये प्रश्णवाचक चिन, पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू, तत्व दर्शी संतराम पालजी महराज के अम्रित वचन, सर्व पवित्र धर्मों के, पवित्र शास्त्रों के आधार पर कर दो क्या है बोलो सत्गुर्देव की जै बंदी छोड़ कबीर प्रमेश्वर जी की जै बंदी छोड़ गरीव दास जी माराज जी की जै स्वामी राम देवानन जी गुरु माराज जी की जै सर्वे शन्तों की जै सर्वे बगतों की जै दर्मी पुरसों की जै स्री कासी दाम की जै स्री छुडानी दाम की जै स्री करुथा दाम की जै स्री बरुवाला दाम की जै साथ साही ग्रिव नमो नमो सत्पुरसकुन नमसकार गुरु की नहीं सुर नर्मुनि जनसा दुआ संतों सर वस्दी नहीं सत्गुरु साहब संतु सब डंडो तुम प्रणाम आगे पीछे मध्युवे तिन कुजा कुर्बान नराकार निर्विशं काल जाल वैभंजनम निरले पमनिज निर्गुनम अकल अनुबेशं दुनम सोहं सुर्ती समापतन सकल समाना निर्थले उज्वल हीरं बरहर दमं बेपरवा अथा है वार पार नई मज्दतं ग्रिव जो सुमरे स्यद होई गणनायक गलताना करो अनुगरे सोई पारस पदपरवाना आदी गणे समना गणनायक देवन धेवा आचरन कमलो लाऊं आजन्त करूं सेवा प्रम्सक्ती संगीतं रिचिदाता सोई आउगत गुने अतीतं सत पुरस निर्मोही जगदं बाजगदीशं मंगल रूप मुरारी तनमन अर्पों सीसं बग्दिम्धी भंदारी सुर नर्मनिजन ज्यावें बिर्मा विश्णु महेसा सेश सेश मुक गावें पूजें आदि गणेशा इंद्र कुबेर सरीखा वरुन धर्मराय ज्यावें समर्थ जीवन जीका मन इच्छा फल पावें तेतिस कोटी आधारा ध्यावें सेंस अठासी उतरें भावजल पारा कट है यम की फांसी कर जोरूं विनती करूं दरूं चरन परसीश गुरुजी राम देवानद जी महराज ने दियो नाम बक्सीश कोटी कोटी सिजदा करूं कोटी कोटी परणाम चरन कमल मैं राखियो मैं बांदी जाम गुलाम कुता हों गुरुदेवकार अंपाल दास का नाम गले प्रेम की जेवडी जांखे चो आजाओं तो तो करो तो बावडूं दूर दूर करो तो जाओं जो राखो तो ही रहों जो देवो सोखों जाइब कैसत गुरू मिले जब दुख आखों रोए चरन उपर शीश धरूं कहूं जो कहने होए कभी रिसाई मिलेंगे पूछेंगे कुसला तूर आद अम्त की सब कहूं अपने दिल की बाते गुरू जी तुम ना भूलियो चाहे लाख लोग मिल जाएंगे अमसे तुमको बहुत हैं तुम जैसे हमको ना हीं तुमरे विसारे क्या बने मैं किस की सरण में जाओं सी विब्रंच मुनी नारदा तिनके हर दना समा अब गुन किये तो भोत किये करत नमनी हर बावें बंदा बक्षती हो बावें गर्दन उतार अब गुन मेरे बाप जी बक्सो ग्रीब न्यवाजे जो मैं पूत कपूत हूँ बहुर पिता कूलाज मैं अप्रादी जनम का नक्सिक बरे विकारे तुम दाता दुख बंदना मेरी करो सबर पूर्ण प्रमात्मा सारी सिर्ष्टी के रचनार कबीर देव कबीर साहिब जी ये वो प्रम अक्सर ब्रम है जिसके विसे में गीता जी अज्धाय नमबर पंदरा के सलोक नमबर सत्रा में कहा है कि उत्म पुर्शेतु अन्य प्रमात्मा इती उधारते ये लोक तर्म आविस से विबरती अवे इस वरे गीता जी अज्धाय नमबर पंदरा के सलोक नमबर सोला में दो प्रभुवों का वरणन है एक सरपुर्श एकक सरपुर्श सरपुर्श को सरब्रहम भी कहते है पुर्श कहो ब्रहम कहो राम कहो साहब कहो अल्ला कहो गौड कहो ब्रहम कहो पुर्श को पुर्श मने प्रभु और प्रमात्मा मनुष दर्श है इसलिए उसने अपना ही सुरूप मनुष को दिया है नर नारायन दे ही पाक है अर्जा कट्या नाजम का फंद डे तो इसलिए पुरुष का अर्थ प्रमात्मा है लेकिन मनुष भी उसी काकार होने से हमने अपने इस पांस्ततों के पूतले का नाम भी पुरुष ही रख लिया तो वास्ता में पुरुष बने पुरुष है शर पुरुष या सर बरहम कहो अक्सर पुरुष या अक्सर बरहम कहो गीता जिद्याय नमर पंदरा के सलोक नमबर सोड़ा में सरपुरुस और अक्सरपुरुस सरब्रहम और अक्सरब्रहम इन दो परभुहों का जिकर है वर्नन है और इनके विसे बता है कि ये दोनों सरपुरुस भी और अक्सरपुरुस भी ये दोनों ही नासवान है इनके अंतरगत जीतने प्राणी हैं वो भी सारे उनका भी नासवान है लेकिन जीव आत्मा आमर होती है वो किसी की मरती नहीं फिर गीता जी द्यानमर पंद्रा के सलोक सत्रा में सभष्ट किया कि उत्तम पुर्शतु अन्य उपर ले तो सरपुरुष और अक्सरपुरुष से अतिरिक्त अन्य कोई और है उत्तम पुर्श यानि पुर्शोतम स्रेष्ट परभू परम ईश्वर परमेश्वर परम कहो उत्तम कहो स्रेष्ट तो परम पर्भू परम ईश्वर परम परमेश्वर परम ईश्वर परमेश्वर ये तो कोई और है और वही सब का धारन पोजिशन करता है वो वास्तम आविनासी परमात्म है तो वो परमात्म कवीर देव है जो कसी में जुलाहे की भूमी का करके और 120 वरस तक यहां मनुष सदर से एक जन साधान की भूमिका करके हमारे लिए एक उधारन छोड़ कर चलेगे कि तुमने परमातमा अग यदि पाना है और मेरे सचखंड में सतलोक में आना है तो मेरे जैसे ही तुमने किरियाएं करो अपना दैनिक करम भी करो करत्यव जो करम है मनुष का जो करत्यव करम कौन कौन से है एक तरो जीरो टी वाला करत्यव करम बच्चों की परवस उनका पालन पोशन करत्यव करम और साथ में बगती भी करत्यव करम है वो भी करनी जी उस परमेश्वर ने आकर ही हम सभी को यथार्थ ग्यान दिया है क्योंकि यहां का जो स्वामी है जो सर्पुरुस गीता जी देह नवर पंद्रा के स्लोक नवर सोला में जिन दो पुरुसों के बारे में जान करी दिये प्रभुवों के बारे में यह सर्पुरुस जो है सर्परूस, जिसको हम सर्पुरस बोल देतें हैं, सर्पुर्स, तो ये सर्पुरस जो है, ये ब्रहम है, ये जोती निरंजन है, ये काल है, ये 21 बर्मण्ड का प्रभु है, प्रुश है, स्वामी है, और हम उन 21 बर्मांडों में से एक बर्मांड में हम यहां विद्मान है तो इसने 21 बर्मांड में हम सभी को रोका हुआ है हमें अपने जाल में फसा रख्या है इसने सच्खंड में सतलोक में एक बैंकर गलती करी थी उस गल्टी का प्रिणाम इसको भोगना पढ़ रहा है कि ये एक लाख मानों स्रीधारी प्राणियों का नित आहार करता है और पत्थिस परतिस एक्स्ट्रा ये परतिजन उत्पत्थी करता है इसको ऐसी एक सराप लगया, साप लगया उसके लिए इसने हमें अपने खाने के लिए यहां रोक रख्या है और हम इसको ही सुप्रिम पावर मानते रहे बिरमको जिसका ओम नाम है ये काल है इस काल ने हमें पूरण रुप से मिस्गाइड कर दिया परमात्मा का नामो निसान मिटा दिया उस उत्म पुरसेतु अन्य उस पुरशोत्म का नामो निसान मिटा दिया स्वम ये परमात्मा बन बैठा और सभी को कहता मैं ही परभू हूँ इसके विसे में परमेश्वर ने कहा कि जोच सुरूपी ये कहे नरंजन मैं ही करता बाई एक न करता दो ना करता ये नो ठहराए बाई मुला माया मग मैं बैठी हन्सा चुन चुन खाई और ये जोच सुरूपी कहे नरंजन मैं ही करता बाई एक न करता दो ना करता ये नो ठहराए बाई नो अतार जो है ये सारे भगवान बता जिये और दसमा जो आए गा भी निक अलंग नाम से कहते हैं दसमा भी धुंदर मैं मिल जा सत्त कवीर दुहाई ओ दसमा भी जो भगवान तुम्हारा आएगा वो भी ऐसे ही विनास को प्राप्त हो जाएगा जैसे ये पूरो आवतार चले गए जैसे स्री करसंद जी के पैर में तीर लगया विसाखत तीर से उनकी मरतू हुई और ना जाने कितने पाप करम इकठे कर ले गए ऐसे स्री राम तंद जी ने रावन पर चड़ाई की करोड़ों आदमी मरवा दिये